सो, नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel से Easy Mind Tech में, और मैं राम गुर्जर आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आप इस लड़के को तो जानते ही होंगे, सॉरी ये तो मैं हूं, आप इस लड़के को तो जानते होंगे, इसका नाम है Abhigya Anand. तो इसने जो है वो आज से करीब एक से डेढ़ साल पहले इसने coronavirus की जो है वो घोषणा कर दी थी। 22 अगस्त 2019 को इसने भविष्यवाणी की थी कि इंसान और वायरस के बीच में एक बहुत ख़तरनाक जंग होगी। और ये मैं आपको बता दूं कि 14 साल का लड़का है जो कर्नाटका से बिलोंग करता है। तो उस टाइम पे क्या हुआ था कि काफ़ी लोगों ने, वैज्ञानिकों ने, डॉक्टर्स ने, कुल मिला के ये बात करें तो सभी लोगों ने इसका मजाक उड़ाया था। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इस वीडियो में हम क्या-क्या टॉपिक लेके चल रहे हैं। तो इसमें हम ये बताएंगे कि इसकी भविष्यवाणी में ये coronavirus जो है वो उसका अंत कब होगा, कितनी इसमें जाने जाएंगे, कितने लोग इससे ग्रस्त होंगे, कब इसकी वैक्सीन बनेगी। अब टोटल जानकारी इसमें है जो कि इस लड़के के हिसाब से बताई गई है। मैं आपको बताऊंगा, मैंने स्टेप बाय स्टेप सारा यहाँ पे काउंट करके रख लिया है। तो 31 मार्च 2020 को ये जो है वो विकराल रूप ले लेगी। तो मतलब मार्च के बाद आता है अप्रैल, अभी फ़िलहाल प्रेजेंट में अप्रैल चल रहा है। जिस दिन ये वीडियो शूट हो रही है अप्रैल में हो रही। तो अभी ये विकराल रूप में है। जैसा कि आपको पता है कि पूरी दुनिया इसके ग्रस्त से है, सभी लोग इससे परेशान हैं। अभी ये बहुत ज़्यादा विकराल रूप में है। तो ये बात इसकी सच हुई, इंसान वर्सेस वायरस, ये बात सच हुई। अब इसके आगे इसने क्या किया है कि 29 मई को इससे 80% आबादी ग्रस्त हो जाएगी। मतलब 29 मई तक जो है वो 80% आबादी इसमें आ जाएगी। मतलब 80% लोगों को इससे बीमारी का वो मिल जाएगा, मतलब बीमारी उनको हो जाएगी, 80% हो जाएगी। और 20%, 80% में से सिर्फ 20% लोगों की इसमें जान जाएगी। जो है वो 80 में से 20% की गई, 60% लोग इससे ठीक हो जाएंगे। और जैसा कि आप देख भी रहे हैं 60% लोग ठीक हो रहे हैं, अभी भी काफ़ी सारे लोग ठीक हो रहे हैं, मर कम रहे हैं, ठीक ज़्यादा हो रहे हैं। और 29 मई के बाद इसका जो नेक्स्ट पॉइंट वो ये है कि 30 मई से इसमें सुधार होना शुरू हो जाएगा। तो 30 मई से 5 सितंबर के बीच जो है वो इसमें सुधार होना शुरू हो जाएगा। अब 30 मई से 5 सितंबर के बीच मतलब अभी 4 महीने ये बीमारी चलने वाली है। अब 10 सितंबर को आखिरी मौत होगी इससे। 10 सितंबर की डेट में एक आखिरी मौत होगी, सिर्फ एक, उस दिन एक मौत होने वाली है 10 सितंबर को। अब वो किसकी होगी वो किसी को नहीं पता। तो 10 सितंबर को इससे आखिरी मौत होगी और उसके बाद इस बीमारी का नामो निशान पूरी दुनिया से चला जाएगा, यह पूरी दुनिया से ये बीमारी चली जाएगी।
तो अब ये बात कितनी सच है, कितनी आप काफ़ी सारी आपने ये वायरल वीडियोस देख ली होंगी और मेरे को नीचे कमेंट भी कीजिए कि क्या ये सच हो सकता है या क्या फंडा है। बट अभी तक के हिसाब से तो ये बिल्कुल सच लग रहा है। अब इसने एक भविष्यवाणी और की है इस बंदे ने, सॉरी लड़के ने, कि जैसे ये महामारी ख़त्म हो गई तो काफ़ी सारे देशों के पास खाने के लिए भी कुछ नहीं रहेगा, तो सभी एक दूसरे के ऊपर अटैक करेंगे। उसमें भारत और पाकिस्तान का युद्ध है और अमेरिका और चीन की लड़ाई होगी। तो ये ज्योतिष विद्या है, देखते हैं क्या है। बट हमारा चैनल किसी भी तरह की आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, किसी भी तरह के प्रमोशन के लिए नहीं है। तो इस वीडियो को आप सिर्फ एक एजुकेशन पर्सन के तौर पर लीजिए। तो यही थी एक वीडियो में एक छोटी सी जानकारी। आपको वीडियो कैसी लगी मेरे को नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। तो मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।